आई दोस्तों असलाब अलेकुम केसे आप लोग मेरा नबील है आइफोन 14 प्रो मैक्स की अन्बॉक्सिंग देख लिए आपको बहुत मजा आया अब आप देखेंगे आइफोन 14 की अन्बॉक्सिंग और एक क्विक लुक यह आइफोन 14 जो है पर्पल कलर में यह भी नया कलर ह और यह मैंने लिया है 512 GB वाला तो चलिए करते हैं इसको चेक आउट फटाफट करते हैं इसकी अन्बॉक्सिंग तो यह गाइज आइफोन 14 का बॉक्स पॉपल कलर में काफी खुपसूरत वाइट कलर का बॉक्स है इस बार प्रो मॉल्ड के भी वाइट है और नॉमल मॉल क की भी वाइट है यहाँ आप देख सकते हैं साइड में यह पॉपल कलर में ही आईफोन लिखा हुआ है और यहाँ पे पीछे वही पुल्टाब वाला जो है इसका बॉक्स है और यहाँ पे इसके सारे डीटेल लिखे हुए है और इस साइड में जो है इसका प्राइजिंग विच इस वन लाक नाइन थाउजन नाइन रडर पीस क्यों इतना जाद है विकोज इस फाइवन टू जी बी वेरिंट आपको जो है वन ट्वेंटी जी बी से मिलना शुरू हो जाता है और से विच जो भी आपके लिए सही है वो आप वेरिंट के लिए जा सकते हो तो यह गाइस पॉपल कलर में हमारा आइफोन 14 और यहां पे काफी खुबसूरत है इसका यह कलर मुझे पॉपल बहुत पसंद आया और मैंने उसमें जो है ब्लैक कलर लिया हुआ है बॉक्स के अंदर आपको वही आपल स्टिकर और एक चार्जिंग केबल भी लेगा चार्जर यहां पे नहीं है और कर देते इसका फर्स बूट एक आइफोन से दूसरे आइफोन पे जब हम अपग्रेड करते तो इसका बेस्ट पाट किया रहा है जब आप इसको अनलॉक करेंगे और अपने पुराने आइफोन को अनलॉक करके इसके नस्दीक लाएंगे तो देखिए यहां पे पॉप आइफोन फोर्टीं सेटब होता है लेस्ट कमपडेड दू आइफोन फोर्टीं देखों एकजक्डि सेम है सारी चीज़े सारे डामेंशिन सेम है और वेड बी जो है ऑल्मूस सेम है बस एक दो ग्राम का फरक है यहां पर जो कैमरा का मोडियूल है वह आइफोन 14 का बहुत ही आसान है कि आईफोन 13 और आईफोन 14 के अंदर कोई भी डिफरेंस नहीं है, वो ही बॉड़ी, हर चीज़ वही जो है, आपल ने यहाँ पे कॉपी पेश कर दिया है, क्योंकि यहाँ पे एक डिफरेंस है और यह काफी वेलकमिंग मूव है, जो लोग भी आईफोन आपल ने यहाँ पे रिपेरेबिलिटी पे धिहान दिया है, रिपेरेबिलिटी बढ़ाई है आईफोन 14 के अंदर और यह मुझे काफी जबदस मूव लगा, काफी अच्छा मूव लगा, वेलकमिं मूव लगा, क्योंकि यहाँ पे अगर बैक ग्लास टूटेगा, तो बैक आइफोन 14 अच्छा है, नएYए मृटेपर आपको देखने मिलेगा, यहाँ बागी सारे बारे मन पसंद का यहाँ पर लगा सकते, यह नए आईफोन के साथ ही मिलेगे, पुराने आईफोन पर आपको देखने नहीं मिलेंके, यह किस्टमाइशन के पार में जानते हैं, यह पर कोई भी always on display नहीं है, यह OLED पैनल है वही जो आपको iPhone 13 में लेखने मिलता था, इसकी जो brightness है, इसकी pixel density है, सारी चीज़े जो है exactly same है, iPhone 13 और iPhone 14 के display में, there is no difference, iPhone 14 प्लस जो है, उसका इंतदार मुझे जरूर रहेगा, यह दोनों तो iPhone 13 और 14 है, जो कि 6.1 इसके display के आते है, वो device कैसा रहेगा वो देखने वाली बात होगी, अभी तो फिलाल इनके display सेम है, यही आप समझ लीजिए, specifications और performance की बात करें, तो यहाँ पर आपको जो differences है, similarities सब बताता हूँ, दोनों में A15 बायनिक चिप सेट है, iPhone 13 में और 14 में दोनों में है, लेकिन यहाँ पर जो A15 बायनिक सेटा हूँ, scores में benchmark के, तो CPU score अगर हम यहाँ पर देखे, तो single core और multi core में आपको कोई फरत देखने नहीं मिलेगा, क्योंकि CPU जो है, दोनों का सेम है, लेकिन GPU score अगर हम यहाँ पर देखे, तो 2000 points से जादा है, iPhone 14 का, तो definitely GPU जो है, यह iPhone 14 का जादा powerful है, iPhone 13 के मुकाबले, क्यों यहाँ आपको समझा देता हूँ, यहाँ पर आप सेम इंटरफेस देखेंगे, 14 Pro के अंदर भी सेम इंटरफेस है, लेकिन यहाँ पर फरक आता है, cinematic mode के अंदर, आप cinematic mode के अंदर, आइफोन 13 के अंदर, यह HD, याने 1080p ही support करता था, अपको 30 seconds, लेकिन iPhone 14 के अंदर, आप 4K द Megapixel के है, front और rear facing में, पीछे एक ultra wide है, और एक wide angle lens है, जो कि main lens है, थोड़ा बहुत aperture में फरक है, exactly अगर आप जानना चाहते हैं, तो main camera का aperture है, वो F1.5 है, जो कि iPhone 13 में F1.6 था, तो slide improvement है, और front camera का aperture है, वो F1.9 है, जो कि iPhone 13 में F2.2 था, लेकिन यहाँ पर front camera में improvement यह है, कि यहाँ पर जो है, first time किसी भी iPhone के अंदर Apple ने दिया है, auto focusing, तो यह काफी अची चीज़ है, और rear facing camera की videos के अंदर आपको मिलता है, action mode, अब action mode क्या है, अगर आप कोई video ले रहे हो, देखो, यह दोनों lenses पे काम करता है, wide and ultra wide, अब यहाँ पर में video on करता हूँ, और इस तरीके स हम camera test होगरा करेंगे, और अच्छे से आपको समझ में आएगा, यहाँ एक और चीज दिया, Apple ने front और rear facing दोनों cameras के अंदर, वो है photonic engine, यह इनकी खुद की image processing है, Apple की, जो के इसको better low light capabilities provide करती है, तो यह processing किस तरीके से काम करेंगे, जब हम 13 और 14 का camera comparison करेंगे, तभी हमको exactly सम smart part होता है, उसके अंदर एक light sensor होता है, यह light sensor क्या करता है, आपका जो display है, उसको dim करता है, bright करता है, जो भी ambient light होती है, उसके मुताबिक, लेकिन Apple ने इस बार iPhone 14 के अंदर, 14 के back में भी जो है, एक light sensor दिया हुआ है, camera के module के अंदर, जहां पर flash है, उसके पास, तो यह क्या कर करता है, ना सिर्फ आपके display की brightness को सही रखने में मदद करता है, content creators को ध्यान रखते वे चीज़ बनाईए, जिसे अभी मेरे चेहरे पे बहुत ज़्यादा light आ रही है, और मेरे camera जो है, वो मुझे focus किया हुआ है, तो ring light इस्तमाल करे हो, या इस तरह की light इस्तमाल करे हो, और जो है, वो देम हो जाता है, जादा bright हो जाता है, जिस वएसे आपको सही से नजर नहीं आता, तो यह भी मुझे काफी अच्छी चीज लगी, और यह camera के अंदर मदद कर रहा है, display के अंदर भी, so it is a good thing, battery capacity के अगर बात करेगा, तो यहाँ पे 13 और iPhone 14 की जो battery capacity है, it is exactly same, आइफोन 14 के अंदर के यहाँ पर Bluetooth 5.3 का इस्तमाल किया गया है, जो के iPhone 13 के अंदर Bluetooth 5.0 है, तो यह बी एक improvement है यहाँ और यहां पर गाई इस first time किसी भी आइफोन में जैसे मैंने आपको आइफोन 14 प्रो के वीडियो में बताया था कि कार क्राश डिरेक्शन आज वेल एस emergency SOS वाया साटलाइट यह दो फीचर्स है emergency SOS वाया साटलाइट जो है वो आने वाला है जहां पर आपका फून डिरेक्टरी साटलाइट से कॉंटाइक करेगा आप किसी मुश्किल में हो यहां नेटवर्क नहीं है तो उससे आपको मदद मिल सकती है और car crash direction यानि कि कोई अगर ट्राइवल कर है उसका iPhone उसकी car में उसके साथ है और अगर car का उनफॉटनेटली कभी accident हो जाता है तो immediately वो iPhone डेक्ट के लेगा कि car crash हो गई है जीसे fault detection आता है Apple Watch वगरा में और emergency Сर्विसस और अपके लफट में प्राइपर रिएक वाला है उनको इ यूजर हो तो या फिर आप उसके बाद 256 के लिए भी जा सकते हैं जो भी बेस्ट आफ़स है जो भी कैश बैक है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है वहां से जाके आपको इसको पर्चेस करना है चेक आउट करना है तो कर सकते हैं बहुत सारे अच्छे-चे कलर भी इसमें मि में लिखके जरू बताइए उम्मी करता दोस्तों आपको आपको अच्छा वीडियो पसना होगा पासमें इसको लाइक इंश्यर जरू कीजिए मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए गुडबाई